पेट साफ ना होने पर, एक बार में पूरा पेट साफ ना होने पर, दो दो दिनों के बाद पेट साफ होने पर, लंबे समय तक कब्ज बने रहने पर, गैस, एसिडिटी, अपच होने पर या फिर पेट की कोई भी बीमारी होने पर आपका शरीर दुबला पतला व कमज़ोर कैसे हो जाता है। दोस्तों, अगर आप भी पेट की बीमारी जैसे कब्ज, बवासीर जैसी बीमारी से पीड़ित हैं और आपका शरीर भी कमज़ोर हो गया है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाली है। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें।
तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, पेट साफ ना होने पर या पूरा पेट साफ ना होने पर मल आपके पेट यानी बड़ी आंत में ही पड़ा रहता है। ये मल जितनी ज़्यादा देर तक आंत में रुका रहेगा उतना ही इसका पानी शोषित होता रहेगा और मल सूखता व सख्त होता जाएगा। अब जब मल सूखता है तो सूखी हुई परत आंतों में चिपकी रह जाती है और ढीला व गीला मल ही निकल पाता है। आंतों पर मल का आवरण चिपकते रहने से आंतों की गतिशीलता कम होती जाती है। आंतों की गतिशीलता कम होने पर यानी आंतें कमज़ोर होने पर आंतें भोजन में से पर्याप्त पोषक तत्व यानी एनर्जी सोख नहीं पाती हैं, जिससे शरीर को पोषण अर्थात विटामिन्स व ताकत मिलने में कमी हो जाती है। इसी कारण शरीर स्वस्थ, पुष्ट और सुडौल नहीं हो पाता है, बल्कि दुबला पतला व कमज़ोर होता जाता है। आंतें अपना काम ठीक से नहीं कर पाती, जिससे कब्ज बढ़ता जाता है और शरीर कमज़ोर होता जाता है, क्योंकि आंतें कमज़ोर होती जाती हैं। आंतों के कमज़ोर होने व शिथिल होने से शरीर का विकास रुक जाता है, जिससे रोग प्रतिरोधक शक्ति नष्ट होती है और शरीर रोगों का घर बन जाता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आपका शरीर कमज़ोर हो जाता है। इसीलिए आपको अपना पेट हमेशा साफ रखना चाहिए, पेट में मल इकट्ठा नहीं होने देना चाहिए। पेट साफ करने के लिए हमने कुछ वीडियो बनाए हैं, जिसमें हमने पेट साफ करने के लिए कुछ जड़ी बूटियां बताई हैं। आप उन्हें देखिए, जिनका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप आंतों के कमज़ोर होने के कारण के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे। आप आंतों के कमज़ोर होने के कारण जानकर बिल्कुल हैरान हो जाएंगे।
आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।